दोस्तों, आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं पिस्टन रिंग पिस्टन में कैसे सेट करते हैं। ये जो आपको रिंग दिख रही है ये पिस्टन में कैसे सेट करते हैं। जब भी कोई मैकेनिक भाई नया इंजन गाड़ी का बांधता है तो हज़ार, दो हज़ार या पाँच हज़ार चलने के बाद वह फिर से स्मोक दिखाने लग जाती है, यानी कि धुआं दिखाने लग जाती है। तो यह प्रॉब्लम एक ही कारणवश आती है कि इंजन में जो पिस्टन डाला गया उसकी रिंग सही तरीके से सेट नहीं की गई है, इसी वजह से गाड़ी फिर से स्मोक दिखाने लग जाती है। तो आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यही बताने जा रहे हैं कि इंजन में जो पिस्टन डालते हैं उसमें रिंग कैसे सेट करते हैं। जो कंपनी के हिसाब से जो होता है वही सही तरीका आपको सिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पर बने रहें और आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमें ये मोटिवेशन मिलता रहे कि हम हमारी जो जानकारी है वो आप लोगों के पास पहुंच रही है, जिससे कि हम दूसरी और वीडियो बनाएं जिसमें आपको बता सकें कि बाइक में क्या प्रॉब्लम होती है और इसको सही किस तरीके से करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि बाइक के पिस्टन में रिंग कैसे डालते हैं। तो फ्रेंड्स, सभी बाइकों में लगभग एक ही तरीका होता है पिस्टन रिंग डालने का, तो आज हम जानेंगे। तो पहले हम इन रिंगों को निकाल लेते हैं जो कि काफ़ी फिट डली हुई है, क्योंकि ये तो ये जो अभी इंजन बांधा है हमने उसका ये पिस्टन है जो कि ख़राब हो चुका था। तो हमें लगा कि आपको ये जानकारी बता देनी चाहिए कि पिस्टन रिंग कैसे डालते हैं, इसीलिए हमने ये पिस्टन निकाल कर रख लिया आपको दिखाने के लिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये रिंग होती है, दो ये रिंग, एक ये ऑयल रिंग और ये प्रेशर रिंग। कुल मिला के हमारे पास पांच रिंग होती है, जो कि हर पिस्टन में पांच ही रिंग डलती है। और ये पिस्टन होता है जिसमें कि ये खांचे बने हुए होते हैं, हर पिस्टन में यही डिज़ाइन होता है। हालांकि जैसे कि कोई बाइक अलग अलग डिज़ाइन के होते हैं तो उनके पिस्टन की डिज़ाइन चेंज होता है हो जाते हैं, पर ये पिस्टन रिंग डालने वाले खांचे सेम बने होते हैं। आज हमको आज हम आपको बताएंगे कि पिस्टन रिंग कैसे डालते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि ये इन लिखा हुआ होता है, ये हमारा पिस्टन है, ये इन लिखा हुआ है इस पर, और यहाँ पर जी एन एस लिखा हो या आउट कुछ भी लिखा हो। फ्रेंड्स, हम इसको ऐसे सेट करते हैं, इन वाला हिस्सा ऊपर होता है कार्बोरेटर की तरफ, कार्बोरेटर की तरफ होता है। तो जो ये रिंग होती है, काफ़ी मैकेनिक भाई इसको डब्लू बनाकर डाल देते हैं, जो कि ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं है, पर कंपनी की तरफ से हमें निर्देश आते हैं कि एम बना के डालते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आगे की तरह, आगे तो इसमें कोई आगे कोई मिस्टेक नहीं होगी। तो हम इसको देखिए फ्रेंड्स, ये हम इसको ऐसे मिलाएंगे तो ये एम का निशान बन जाएगा। तो ऐसे डलते हैं और इसका मुंह हमेशा इन की तरफ होता है, तो हम ये नीचे वाले खांचे में डालेंगे, जो कि बीच में जो इन है ये इन है इसके 90 डिग्री पर, आप ये कर लीजिए, सेंटर से 90 डिग्री पर इसका निशान होगा, तो हम इसको 90 पर करके, और आप सिंपल में समझ सकते हैं। तो जो ये खांचे बने हुए होते हैं 90 डिग्री, तो वो है कि कई पिस्टनों में अंदर खांचे नहीं आते, कई अलग अलग ये जो अंदर छेद बने हुए कई कईयों में होते हैं और कईयों में नहीं होते, कईयों में बाहर होते हैं। अलग अलग बाइकों की कंपनियों के अलग अलग डिज़ाइन होते हैं। तो आप 90 डिग्री पर करके रख सकते हैं, या जिसमें छेद बने हुए होते हैं ये बाहर की तरफ है तो ये दो छेद इधर छोड़ देना, दो इधर, जो सेंटर में है यानी कि 90 डिग्री पर हम इसको एम बनाकर डाल देंगे। ये हमने लगाया और ये एम बन के डल गया। इसको देख लेना, हिला के सेंटर में है। फिर ये दो रिंग होती हैं जो काफ़ी पतली आती हैं, ध्यान रखना फ्रेंड्स ये बैंड ना हो जाए, क्योंकि ये हल्की आती है इसलिए बैंड जल्दी हो जाती हैं रिंग। तो इनकी तरफ ही इनका मुंह रखना है। और जो नीचे वाली रिंग है, पहले नीचे वाली डालनी है। तो जो राइट तरफ है, राइट साइड, जैसे कि ये हमारा पिस्टन है, इनकी तरफ जो राइट साइड है 45 डिग्री और 45 डिग्री इधर। तो नीचे वाली पहले हम नीचे वाली डालेंगे, और नीचे वाली अगर छेद हो तो आप है ना राइट साइड जो छेद हैं दोनों छेदों के सेंटर में डाल देनी है ये, या 45 डिग्री का आप अपना हिसाब लेके डाल दें। ये हमने डाल दी, देखिए ये ये डल गई है और ये सेंटर वाली है, सॉरी ये डल गई है और ये हमारी सेंटर वाली है। देखिए हम इसको खोल के दिखाएंगे, ये ये इनकी एकदम सेंटर में है और ये इधर है 45 डिग्री पर। अब हम ऊपर वाली रिंग देखेंगे। ये देखिए हमारी ऊपर वाली रिंग है। आप टेंशन मत लीजिए, आपको डायग्राम से भी समझाएंगे। ये इस वाले जो 90 डिग्री पर लेफ्ट साइड 45 डिग्री का कोण बनेगा, जो एक छेद छोड़कर इधर डलेगी, यानी कि लास्ट के दोनों छेदों के सेंटर में डलेगी ये। और हम इसको हल्के हाथ से घुमा लेंगे ताकि बैंड ना हो। एक बार डलते ही अपने आप ही सेट हो जाती है। कई बार जो मैकेनिक भाई पहली बार डालते हैं तो क्या होता है कि ये बैंड हो जाती है, फंस जाती है, तो ऐसा ना करें, आराम से डालें। ये देखिए फिट हो गई है।
ये एकदम फिट हो गई। ये देखिए ये खांचा थोड़ा सा अगर आगे पीछे हो जाए तो आप आराम से खिसका सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार जो मैकेनिक भाई होते हैं नए वाले, वो ऐसे करते हैं कि एक बार फिर रिंग सेट हो जाती है उसको छेड़ते नहीं हैं, थोड़ी बहुत आगे पीछे हो जाती है, तो आप कर सकते हैं आगे पीछे, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारी फिट हो गई है। ये राइट वाली नीचे पैंतालीस डिग्री पर, ये लेफ़्ट वाली ऊपर वाली पैंतालीस डिग्री पर, और ये सेंटर की जो हमारे ऑयल रिंग कहते हैं या सिंपल में हम जाली वाली रिंग कह देते हैं, तो ये सेंटर में है। और ये इनकी तरफ ये ऐसे डलेगा ही, बाइक का मुंह आगे की तरफ होता है तो कार्बोरेटर की तरफ इंजन का इंजन जो होता है, जो ऊपर कार्बोरेटर लगा हुआ होता है तो कार्बोरेटर की तरफ होता है ये ऑयल रिंग का मुंह, या हम सिंपल से कह देते हैं इन। अगर कोई पिस्टन में इन नहीं लिखा हुआ हो तो जो कार्बोरेटर की तरफ होता है, पिस्टन को ऐसे डालते हैं तो ऊपर, तो उस तरफ ये होनी चाहिए। और इसके विपरीत साइड ये होती है जो हम प्रेशर रिंग कह देते हैं। तो फ्रेंड्स इनको डालने का सीधा सा तरीका है कि ये हमने ऊपर इनकी तरफ डाला है और इसको हम साइलेंसर की तरफ जो होता है उस साइलेंसर की तरफ जो पिस्टन का भाग होता है उस तरफ डाल लेंगे, जहाँ पर G N S G N first five लिखा होता है या आउट जो यानी कि साइलेंसर समझ सकते हैं आप, उधर डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये दो रिंग होती हैं, तो काफ़ी मैकेनिक भाई जो सिंपल में जो भी होती है उसी को डाल देते हैं, दोनों में से कोई सी भी। तो फ्रेंड्स ऐसा ना करें, या तो इनका कलर होता है जो एक ब्लैक होती है और एक सिंपल वाइट कलर की होती है और एक ब्लैक कलर की होती है, या ऐसा होता है कि इन पर है ना टॉप वन इधर इधर या तो इधर लिखा हुआ होता है या इधर, जो कि ये थोड़ी घिस गई है इसलिए इन पर लिखा नहीं, मिट गया लिखा हुआ, नहीं तो यहाँ पर लिखा जाता है टॉप वन टॉप टू। तो फ्रेंड्स आप पहले टॉप टू डाल लें जो कि ब्लैक कलर की होती है, वो हमेशा साइलेंसर की तरफ डाल लें। जैसे कि इसको कैसे करते हैं, ये साइलेंसर की तरफ है तो इसको अपनी तरफ भाग कर लीजिए साइलेंसर वाला, और वही तरीका है कि 45 डिग्री पर ये तो सेंटर के टॉप टू, टॉप टू जो फ्रेंड टॉप टू लिखा हुआ आता है वो हमेशा ऊपर की तरफ रखें, भाग नीचे की तरफ नहीं ऊपर की तरफ रखना है। इस तरह पकड़ना है, टॉप टू इधर रखना है और ये हमने इधर लगाया और इसको घुमा दिया, ये अपने आप सेट हो जाएगी। ये हो गई। अगर ये थोड़ी सी जगह छोड़ दे तो आप इसको सेट कर सकते हैं। ये हो गई।
ये पुराना पिस्टन है इसलिए इसमें सही से बैठ नहीं रही, रिंग थोड़ी चौड़ी हो गई, कई बार निकल चुकी है ये आपको दिखाने के लिए इसलिए। और जो टॉप वन है वो भी ऊपर की तरफ रखना है और इसको लेफ्ट साइड डालना है वही पैंतालीस डिग्री पर, और ये डल गई। तो आपको फिर समझा देते हैं, जो ऑयल रिंग है जो कि ऐसी होती है, ऐसी रिंग होती है, ये नीचे वाले में डलेगी, नीचे वाले में इनकी तरफ एम बनाकर, एम बनाकर डालनी है नीचे की तरफ, और नब्बे डिग्री यानी कि बीच में, पिस्टन के बीच में दो छेद इधर छोड़ दे, दो छेद इधर। कई बाइकों में ये बाहर की तरफ छेद आते हैं तो दो इधर छोड़ दे, दो इधर, अगर आपको पता नहीं, या सेंटर करके डाल सकते हैं। फिर जो इनके दोनों तरफ जो रिंग आती है वो जो नीचे वाली है, पहले रिंग डालेंगे ये नीचे वाली, तो ये राइट साइड पैंतालीस डिग्री यानी कि ये सेंटर है, इससे थोड़ा इधर एक छेद छोड़कर दूसरे के बीच में, यानी जो लास्ट वाले दो छेद है दोनों के बीच में, या पैंतालीस डिग्री या दोनों छेदों के बीच में डाल दिया इधर मुंह करके। और ये वाली है इसके ऊपरी जो कि हम इसके ऊपर लगाते हैं, ये वाली, ये वाली हम इधर डालेंगे, जो कि सेंटर में हमने ऑयल रिंग डाली है, उसके यानी लेफ्ट साइड एक छेद छोड़ के पैंतालीस डिग्री पर डालेंगे, इधर इधर मुंह होना चाहिए और ये इनकी तरफ होना चाहिए, जो कि ऑयल रिंग डल चुकी है। अब प्रेशर रिंग डालेंगे तो इसको उल्टा पकड़ लीजिए, जो साइलेंसर वाला भाग है ये इधर ले आए तो ये टॉप टू, टॉप टू लिखी हुई होती है, ये हम उसी तरह पैंतालीस जो कि सेंटर है इसका भाग, ये वाला सेंटर है, सेंटर से पैंतालीस डिग्री इधर डाल देंगे। आप ये मत समझना कि ये जैसे कि नब्बे डिग्री हमने ऐसे बना दिया तो पैंतालीस डिग्री इधर आएगा, ये नहीं। छेद यानी जो छेद होते हैं उनका हिसाब लेके आप उनको डालनी है, या तो थोड़ा सा इधर या थोड़ा सा इधर, आगे पीछे हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पर इस तरफ डालनी है हल्की सी छेद से आगे। नीचे देखें तो इसमें अंदर छेद बने हुए हैं, जैसे कि ये एक दो तीन चार, चार छेद बने हुए हैं और ऊपर बने हुए हैं एक दो तीन चार पाँच छेद। तो ये जो इसके अंदर वाले छेद हैं जो कि हम आपको दोबारा दिखाएंगे खोल के, वो फिर से समझाएंगे। टॉप टू वाली इस तरफ डालनी है साइलेंसर वाले तरफ, और टॉप टू ऊपर लिखा होना चाहिए इस रिंग के ऊपर, और टॉप वन इस लेफ्ट साइड पैंतालीस डिग्री जो कि ये है, इससे इधर सेंटर से इधर थोड़ा सा इधर डल गई। टॉप वन ऊपर की तरफ, टॉप टू बीच में, silencer sorry oil ring, top one ऊपर की तरफ, टॉप टू बीच में, और दोनों रिंग साइलेंसर की तरफ होनी चाहिए। इन रिंगों का मुंह और ऑयल रिंग का होना चाहिए इनकी तरफ, जो कि हम कार्बोरेटर की तरफ कह देते हैं। ऐसे डालनी है। अब हम आपको डायग्राम से समझाते हैं। ये पिस्टन है हमारा और ये इन लिखा हुआ है, ये आउट, जो कि ये साइलेंसर वाला भाग है और ये कार्बोरेटर वाला। पिस्टन हमारा ऐसे लगता है, इंजन का मुंह आगे की तरफ होता है तो इन वाला इस साइड है। तो ये पहली रिंग जो कि हम ऑयल रिंग बोल देते हैं, इस तरह की एम वाला भाग बना दिया। फिर इसके नीचे ये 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 वाले, और इस तरफ दूसरी ऊपर वाली, और इसके दूसरी तरफ जो प्रेशर रिंग होती है टॉप टू पहले आएगी और टॉप वन उसके ऊपर। वो तो नाम से ही पता चल जाएगा फ्रेंड्स, टॉप में फर्स्ट आती है, फिर उसके नीचे टॉप टू, फिर ऑयल रिंग। तो टॉप वन हम इसको ऐसे घुमाएंगे तो कैसे होगा फ्रेंड्स, इसको ऐसे घुमाए तो टॉप टू इधर आएगी और टॉप वन ऊपर की तरफ इस तरफ, यही डायग्राम इस तरफ हो जाएगा। और ये हमारा पिस्टन पिन डल जाएगी इसके अंदर, जो कि लॉक होता है मेन चैम्बर में पिस्टन को जॉइंट करने के लिए क्रैंक के साथ हो गया। तो हम इसको एक बार फिर से खोल के हम अंदर वाले छेद दिखा देते हैं।
और मैन स्मोक करने का कारण यही होता है फ्रेंड्स कि पिस्टन जो रिंग है वो सही तरीके से सेट नहीं होती। ये देखिए इसके अंदर भी छेद बने हुए होते हैं। देखिए देखिए देखिए, ये बाहर वाला छेद है, ये अंदर वाले दो छेदों के सेंटर में है। पेन से दिखाते हैं, ये अंदर वाले दो छेद हैं और ये बाहर वाला छेद, इन दोनों के सेंटर में, इन दोनों के सेंटर में, इन दोनों के, इन दोनों के। तो जो अंदर वाले छेद के हिसाब से डालेंगे तो फ्रेंड्स जो सेंटर वाला छेद है, दो छेद इधर छोड़ दिए, दो इधर जोड़ दिए। देखिए दो हमने इधर छोड़ दिए, ये एक दो और इधर वाले एक दो, और जो सेंटर वाला है ये वही 90 डिग्री पर बन जाएगा और हम इधर ऑयल रिंग डाल देंगे एम बनाकर। फिर हमने इधर डाला था ये ये दो छेदों के बीच में, तो फ्रेंड्स एक छेद छोड़ दिया आपने और दूसरा छेद वही सेंटर में आ जाएगा, इधर डालनी है कौन सी, जो ऑयल रिंग के नीचे वाली रिंग होती है वो। और इस तरफ एक छेद छोड़ दिया, दूसरे छेद पर जो ऑयल रिंग के ऊपर वाली रिंग होती है वो डालनी है।
और ये सेंटर तो कितना सारा है देख रहे हैं फ्रेंड्स, यानी कि सेंटर से दूसरे छेद पर ही डालनी है। हाँ, आप थोड़ा बहुत करें तो आप अपने तरीके से इस छेद पर भी डाल सकते हैं और वो इस छेद पर भी डाल सकते हैं, वो कोई ज़्यादा मिस्टेक। पर कई मैकेनिक क्या करते हैं कि यहाँ पर मुँह उनका यानी मुँह कर देते हैं रिंगों का और आधे इधर मुँह कर देते हैं या ऑयल रिंग का मुँह इधर कर देते हैं साइलेंसर की तरफ। तो फ्रेंड्स उसमें क्या होता है कि हाँ बाइक चलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर कुछ समय के बाद वो फिर से स्मोक करने लग जाएंगे। तो आप ऐसा न करें। और उप, ये इनकी तरफ हो गया और ये देखिए वही तरीका है, ये साइलेंसर की तरफ इसका समझ लिए निशान है पिस्टन का। तो आप इधर भी देख सकते हैं, ये ये रिंग है टॉप टू, वो वो उसी तरीके से एक छेद छोटा दूसरे छेद में सेट है, और इधर वाले भी टॉप वन एक छेद छोटा दूसरे छेद में सेट है। थोड़ी हिल चुकी है, हमने छेड़ी है, तो आप थोड़ा इसको और भी यहाँ तक ले आ सकते हैं। हाँ, एक तरह एक का खास कारण ध्यान रखना फ्रेंड्स कि इन रिंगों का मुंह आमने सामने ना हो, जैसे कि ऐसे कर दिया तो ऐसे नहीं होना चाहिए किसी भी रिंग का मुंह आमने सामने। इससे क्या होगा कि जो हमारे पिस्टन में जो ऑयल आता है, जो अंदर का चैम्बर का ऑयल आता है, वो यहाँ तक आता है फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक इस जगह से। और प्रेशर रिंग यही कारण के लिए डाले जाते हैं कि जो ऑयल होता है वो आगे ना आए पिस्टन के ऊपर। कई मैकेनिक क्या कर देते हैं, इनको ऐसे सीधा डाल दिया तो ये क्या है, ऑयल यहाँ से लीक होगा और इधर आ जाएगा, जिससे कि स्मोक दिखाने लग जाएगी। और जो हम ऑयल डालते हैं वो हज़ार किलोमीटर भी नहीं चलेगी और पूरा ख़त्म कर देगी, और जिससे कि जो यहाँ पर कचरा जमा होगा और बाइक चलने में प्रॉब्लम करेगी। दूसरा कारण प्लग शॉर्ट कर देगी और इंजन जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए ये थोड़ा सा आमने सामने नहीं होनी चाहिए रिंग। तो फ्रेंड्स आप ये पिस्टन देखिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये पिस्टन किस बाइक का है, और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमें अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। तो फ्रेंड्स आप आपको डायग्राम की सहायता से भी आपको समझा दिया है।